हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं BA second year semester third Panjab university. हमारे समक्ष जो बुक आया है पंजाब का इतिहास और संस्कृति, history and culture of Punjab 1200 C to 1700 AD। और हमारे समक्ष जो टॉपिक आया है सिख धर्म का विकास, गुरु अंगद देव, अमरदास द गुरु रामदास का योगदान काफ़ी महत्वपूर्ण है। The development of Sikhism 1539 to 1581, contribution of Guru Angad Dev, Guru Ram Amar Das and Guru Ramdas from the development of Sikhism. इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, हर एक पहलू को एनालाइज करेंगे। लेकिन आपको पता है कि चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
आगे जो हमारे समक्ष आया है सिख धर्म के विकास में गुरु रामदास का योगदान काफ़ी महत्वपूर्ण है कि सिख धर्म के विकास में गुरु रामदास का क्या योगदान था। कहते हैं सिख धर्म के चौथे गुरु गुरु रामदास इस पवित्र गद्दी पर 1574 से लेके 1581 तक केवल सात वर्षों तक ही आसीन रहे। उनके योग्य निर्देश में सिख धर्म में आगे विकास किया और उनके गुरुत्व काल की प्रमुख उपलब्धियां यहाँ पर बताई गई है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। सर्वप्रथम उन्होंने रामदासपुर अमृतसर की स्थापना की, ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। उन्होंने रामदासपुर और अमृतसर की स्थापना, यानी गुरु रामदास ने 1570 में एक नए शहर चक गुरु या रामदासपुर की नींव रखी और यही शहर आगे चलकर अमृतसर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उन्होंने यहाँ संतोखसर तथा रामसर नामक दो तालाबों का भी निर्माण करवाया। गुरुजी ने यहाँ अपने शिष्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक बाजार भी शुरू किया, जो गुरु का बाजार नाम से काफ़ी प्रसिद्ध था। समय बीतने के साथ यह सिख धर्म के प्रमुख केंद्र बन गए और ये काफ़ी महत्वपूर्ण थे। और कहते हैं केंद्र के साथ साथ सिखों के प्रमुख तीर्थ स्थल भी ये बन गया। इससे सिखों में आपस में एकता की भावना जागृत हुई और भविष्य में इसका एक महान राष्ट्र बनाने के मार्ग के ऊपर प्रस्त हो गया। तो देखा जाए यहाँ पर गुरु रामदास ने जो योगदान दिए काफ़ी महत्वपूर्ण थे। इवन देखा जाए उन्होंने मनसद प्रणाली का भी शुभ आरंभ किया। तो ये देखते हैं मनसद प्रणाली क्या है। यहाँ पर हमारे समक्ष आया है मनसद प्रणाली, काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते गुरु रामदास ने प्रशासनिक योगदानों में एक मनसद प्रणाली आरंभ किया था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। कहते गुरु जी के अमृतसर व संतोष खर तालाबों तथा नए शहर के निर्माण के लिए धन की आवश्यकता थी और इसलिए उन्होंने अपने शिष्यों को जो है दूर दूरवर्ती क्षेत्रों से भेजकर सिखों से धन एकत्र करना शुरू किया और इस प्रकार मनसब प्रणाली का जन्म हुआ, जिसे गुरु अर्जन देव ने और मजबूत कर दिया। मनसब प्रणाली से गुरु जी को एक निश्चित आय प्राप्त होने लगी और साथ ही सिखों को ऐसा व्यवस्थित प्रशासनिक एवं राजनीतिक मंच प्रदान किया जिससे सिख धर्म का विकास हुआ तथा वे आगे चलकर शस्त्रों के मुगल अत्याचारों का सामना कर सके। देखा जाए तो मनसब प्रणाली काफ़ी महत्वपूर्ण थे, क्योंकि सिखों के अत्याचारों के खिलाफ मनसब प्रणाली की जो योगदान थी वो काफ़ी महत्वपूर्ण था। क्योंकि कहते हैं ना, बिना धन हम कुछ भी नहीं कर सकते थे, लेकिन मनसब प्रणाली के अंतर्गत जो धन इकट्ठा करने की जो प्रणाली चली, इससे हमें मुगलों से एक अत्याचारों से बचने का और हथियार एकत्र करने का सबसे महत्वपूर्ण जो है रूल बन गई। आगे देखें हम तो सिख धर्म का प्रचार एवं प्रसार काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं राम, गुरु रामदास ने सिख धर्म के विकास को एक नए तरीके से भी किया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। गुरु रामदास ने सिख धर्म के विकास को एक नया तरीके से भी किया। उन्होंने अपने सच्चे तथा विद्वान शिष्य भाई गुरदास की सहायता से सिख धर्म के प्रचार प्रसार का महान कार्य किया। उन्होंने सिख धर्म की शिक्षा के प्रचार के लिए जगह जगह उपदेशक भेजे और जिससे सिख धर्म बहुत अधिक लोकप्रिय हुआ और ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। इवन देखा जाए तो उदासियों के साथ बैर भाव की समाप्ति।
अपने पूर्ववर्तियों के विपरीत गुरु रामदास ने हिंदू सन्यासियों के साथ मैत्री भाव अपनाया। उनके विनम्र साहित्य गुणों और मैत्रीपूर्ण व्यवहार ने उदासियों के प्रमुख श्री चंद चंद का हृदय भी जीत लिया। कहते हैं श्री चंद का हृदय जीतना बहुत ही महत्वपूर्ण था। उन दोनों के बीच सुलह भी हो गई और बाबा श्री चंद जी का बड़ा सम्मान करने लग गए। ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर बाबा श्री चंद गुरु जी का बड़ा सम्मान करने लगे। इसका कारण उनकी उदार नीति थी, उदासीनता थी। इसके परिणाम स्वरूप सिखों की उदासीन के साथ लंबे समय से चली आ रही शत्रुता समाप्त हो गई। क्योंकि देखा जाए तो श्री चंद्र के हृदय में जो परिवर्तन आया वो उदासिया का सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण था। क्योंकि इसमें देखा जाए तो गुरु रामदास ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिए। इवन की गुरु श्री गुरु जो है श्री चंद ने उनका सम्मान भी करना शुरू कर दिया। और इसके परिणाम स्वरूप ये हुआ जो लंबे समय से चली आ रही शत्रुता कहते हैं समाप्त हुआ। गुरु रामदास ने चतुराई से भरपूर कार्य से सिख धर्म के विकास में अपना काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, जो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है अकबर के साथ मैत्रीपूर्ण तथा मधुर संबंध। देखा जाए तो ये वो समय काल था जहाँ पर मुगल के साथ और सिखों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध और काफ़ी जो है मधुर संबंध थे, क्योंकि उसके बाद जो संबंध मुगलों के साथ बनी वो काफ़ी दर्दनाक थी, बहुत कष्टमय थी। ऐसा कहा जाता है कि मुगल बादशाह अकबर गुरु रामदास से जो गुरुद्वारे में मिलने आए थे। वह गुरु जी के संत स्वभाव व गुणों से बहुत अधिक प्रभावित हुआ। उनके मध्य मैत्रीपूर्ण तथा जो है मधुर संबंध स्थापित हुए। गुरु जी को अकबर ने 500 बीघा जमीन दान में दी, जिस पर बाद में अमृतसर शहर की नींव रखी गई। अकबर ने पंजाब के किसानों का एक बड़ा का भूख कर भी माफ़ कर दिया और ये सब गुरु का कृपा ही था। इस कार्य में गुरु जी की लोकप्रियता तथा सम्मान किसानों, जमींदारों व सिखों में बहुत बढ़ गया और इस प्रकार उन्होंने आने वाले वर्षों में सिख धर्म के विकास व उत्थान के लिए जो है द्वार खोल दिया। तो देखा जाए ये वो समय काल था जहाँ पर मुगल बादशाह अकबर ने गुरु रामदास की जो है मित्रतापूर्ण संबंध को यहाँ उजागर होता है। लेकिन उसके पश्चात जहांगीर, शाहजहाँ और इवन की औरंगजेब सबसे जो है सिख धर्म की शत्रुता हो गई और उनके कारणों से, उनके अत्याचारों से सिख धर्म को जो है हथियार उठाना पड़ गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है कि यहाँ पर गुरु रामदास ने काफ़ी महत्वपूर्ण अपनी योगदान यहाँ पर दिया। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है गुरु अर्जुन देव को अपना उत्तराधिकारी बनाना एक बुद्धिमत्तापूर्ण कदम थी। देखा जाए तो यहाँ गुरु रामदास ने बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिन्होंने गुरु अर्जुन देव जी को अपना उत्तराधिकारी बनाया। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बुद्धिमत्ता का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम था। गुरु रामदास का सिख धर्म के विकास में एक अन्य महत्वपूर्ण कार्य उनके द्वारा अपने सबसे छोटे पुत्र अर्जुन देव को गुरु गद्दी का उत्तराधिकारी बनाना। उन्होंने अपने दो बड़े बेटे पुथिया चंद और महादेव को गुरु गद्दी के योग्य नहीं पाया और ऐसा करके उन्होंने गुरु गद्दी की वंशागत बना दिया, जिसे इसका चरित्र बदल गया। तथा सिख धर्म का स्वरूप भी राजनीतिक सत्ता व शक्ति प्राप्त करने की ओर परिवर्तित हो गया, क्योंकि यहाँ पर आगे चल के पुथिया चंद ने बहुत ही जो है मुसीबत खड़ा कर दिया गुरु अर्जन देव जी के लिए। लेकिन देखा जाए तो इन्होंने एक वंशागत परंपरा जो है शुरुआत कर दी। ऐसा करके उन्होंने गुरु गद्दी की वंशागत बनाना स्वाभाविक बना दिया और उन्होंने राजनीतिक सत्ता शक्ति प्राप्त करने के भी और भी परिवर्तन हो गए। इस फलस्वरूप सिख गुरुओं की शक्ति तथा प्रतिष्ठा में अपार वृद्धि हुई और लोग उन्हें सच्चा पातशाह कहकर पुकारने लगे। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण था। इवन संक्षेप में हम कहें तो गुरु अंगद देव, गुरु अमरदास तथा गुरु रामदास ने भी सिख धर्म के विकास तथा लोकप्रियता वृद्धि में अपार योगदान दिया और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये टॉपिक भी ख़त्म हो जाता है जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। इसके आगे हम और भी टॉपिक करेंगे जिसमें मंजी प्रणाली भी रहेगी जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करने की भावना आपके मन से नहीं जाना चाहिए, क्योंकि विकास किसी चीज़ का तभी होता है जब सभी लोगों का साथ हो। Tripan study centre और भी आगे आपके लिए करेगा, वो तब होगा जब Tripan study centre आगे बढ़ेगा, आगे विकास करेगा और आपके लिए हर चीज़ यहाँ उपलब्ध रहेगा। कहते हैं आप यहाँ पर सेकेंड ईयर में हो, थर्ड में भी जाओगे, एमए भी करोगे, तो हर क्षेत्र में Tripan study centre हमेशा आपके साथ रहेगा और ये साथ कभी टूटेगा नहीं, क्योंकि आप मुझे पता है कि हमेशा Tripan study centre के मदद करने के विश्वास से ही रहते हो और अच्छे अच्छे कमेंट भी करते हो, गलत बातों जो यहाँ पर होती है उसको भी उजागर करने की कोशिश करते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मुझे बच्चों ने बताया कि बच्चे जो होते हैं वीडियो को आगे कर करके देखते हैं, तो यहाँ Tripan study centre यही बात बताता है कभी वीडियो आगे करके मत देखिए, ये शब्द है, ये आपका फिल्म नहीं है, ये शब्द है जहाँ पर शब्दों को समझ के ही आप एग्ज़ाम में लिख पाइएगा। मैं जानता हूँ कि बहुत से बच्चों की अपनी अपनी विचारधारा होती है, इसको हम बदल नहीं सकते, लेकिन मेरा जो विचारधारा कहता है कि कभी भी ये वीडियो को जो है आगे स्किप करके ना देखें।
क्योंकि ये होता है कि इसमें पॉइंट व्यू चल रहा होता है और एक पॉइंट आपका छूट गया और वो इम्पोर्टेंट रहा तो यहाँ पर एक नंबर के एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है, तो ये आपके लिए अधूरा रह जाएगा। इसलिए कभी भी वीडियो देखिए तो पूरा देखिए, हर जो अग्रता के साथ देखिए, एकांत में देखिए, जहाँ पर आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। क्योंकि एकांत में देखा हुआ हर बात काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और सुना हुआ बात तो बहुत जल्दी याद आता है, ये भी प्रावधान है। तो ये सब तब होगा दोस्तों जब Tripan study centre आपके लिए वीडियो बनाएगा, और वीडियो तब बनाएगा जब आप जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। क्योंकि Tripan study centre का प्रथम लक्ष्य ये है कि हर बच्चों तक ये वीडियो पहुंचे जिनको ये ज़रूरत है, और ये माध्यम सिर्फ आप बन सकती हो। मैंने तो अपना कार्य किया, आप भी अपना कार्य जो है उचित रूप से कीजिए और सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, जितना हो सके शेयर करने की भावना रखिए। अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो और अच्छा लगता है, समझ आता है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको प्राप्त होता रहे इसी प्रकार, तो जनरल सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है आने वाला समय में और वीडियो मिलेगा। कहते हैं यहाँ पर बहुत से वीडियो और भी आएंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए रहेगा। कहते हैं सोशोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, सारे मिलेंगे और सब अभी भी Tripan study centre पर मौजूद है। कहते हैं जो सिलेबस है टॉपिक के हिसाब से अगर आप ढूंढिएगा तो आपको प्लेलिस्ट में सारे टॉपिक आपको मिल जाएगा, क्योंकि Tripan study centre ने हर एक टॉपिक पे जो है वीडियो बना रखा है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा और ये तब होगा जब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।